राधे राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं भक्तों आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे। मैं संगीता शर्मा Bhakti Bhajan Riya के चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो भक्तों जो आज की वीडियो है वो है कि Laddu Gopal ji का सर्दियों में full day routine है, ये आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और अभी सो रहे हैं हमारे Laddu Gopal ji, अब इनको मैं जगा दूंगी। तो अभी हमने अपने लड्डू बाबू को, अपनी राधा रानी को जगा दिया है। अब इनको हम करा देंगे आचमन सबसे पहले, उसके बाद लगाएंगे इनको दूध का भोग। और सर्दी बहुत है तो इनकी जो ये ब्लैंकेट है वो उड़ा दूंगी मैं इनको। तो सभी को मैंने जगा दिया है, अब इनको मैं करा देती हूँ आचमन लड्डू बाबू को और राधा रानी को। तो मैं इनके लिए ले आई हूँ गुनगुना पानी है ये, और इनको करा देंगे हम आचमन। उसके बाद इनको पिलाएंगे, थोड़ा थोड़ा पानी पिलाएंगे। तो सभी बच्चे को मैं सभी बच्चों को आचमन करा दूंगी। और तीन बार हम इस तरीके से पानी छोड़ते रहेंगे। तीन बार पानी छोड़ना है, एक बार ऐसे करके आचमन करा के इस तरीके से हमें तीन तीन बार सभी को इस तरीके से आचमन कराना है। तो मैं सभी को अभी पहले आचमन करा देती हूँ। तो आचमन सभी का हो चुका है, अब सभी को मैं पिला दूंगी पानी। और उसके बाद लगाएंगे दूध का भोग, गरम गरम दूध का भोग लेके आएंगे इनके लिए। और ज़्यादा तेज भी हमें दूध नहीं करना है, ऐसा हो जैसे कि पीने लायक दूध। और ये जो आचमन का पानी है, या तो आप इसको पी सकते हो या किसी पौधे में भी डाल सकते हो। अब Laddu Gopal ji के लिए ले आएंगे हम दूध। मैं ये दूध ले आई हूँ लड्डू बाबू के लिए। और इनको लगाएंगे ड्राई फ्रूट का भोग, क्योंकि ठंड है, ठंड में जो ड्राई फ्रूट होते हैं उनकी तासीर गर्म होती है। गर्मियों में जैसे कि मैं ना ड्राई फ्रूट का भोग कम लगाती हूँ क्योंकि उनकी तासीर गर्म होती है इसलिए, या फिर मैं इनको बादाम वगैरह भिगो के दे देती हूँ। तो अभी मैं इनको ड्राई फ्रूट का और दूध का भोग लगाऊंगी नहाने से पहले। तो ये मैंने रख दिया है। और ये तुलसी रख देंगे Laddu Gopal ji के पास, और इनके दूध में और Laddu Gopal ji के भोग में हम तुलसी पत्र डाल देंगे, क्योंकि हमारे लड्डू बाबू भोग नहीं लगाते हैं बिना तुलसी के। आप राधा रानी को बिना तुलसी के भोग दें। अगर आप एक साथ भोग लगा रहे हैं तो आप एक कटोरी में अलग से तुलसी रख सकते हैं। ये हम अलग से कटोरी में तुलसी पत्र डाल रख देंगे। अगर आप भोग में तुलसी नहीं डालना चाहते तो आप इस तरीके से कटोरी में भी रख सकते हैं। जैसे राधा रानी और Laddu Gopal ji को एक साथ भोग लगा रहे हैं जैसे, तो आप इस तरीके से भी रख सकते हो। अगर अलग अलग भोग लगा रहे हो तो आप Laddu Gopal ji के भोग में तुलसी डाल सकते हैं। तो मैं अभी Laddu Gopal ji के भोग में डाल दूंगी, राधा रानी के भोग में नहीं डालूंगी। इसलिए मैं दो दो कटोरी में दूध लेके आई हूँ और दो कटोरी में ही ड्राई फ्रूट। तो अब Laddu Gopal ji को पिला देंगे दूध जिसमें तुलसी डली हुई है। और अब छोटे वाले लड्डू बाबू को पिला देंगे। और एक कटोरी में मैंने ये रखा है बिना तुलसी के, ये हम अपनी राधा रानी को पिला देंगे दोनों को इसी तरीके से। और केशवी को देखो जरा कितनी ठंड लग रही है, बिल्कुल छुपी बैठी हैं ब्लैंकेट में और अपने कपड़ों में। और अब हम इनको ड्राई फ्रूट भी खिला देंगे।
इसी तरीके से सभी को खिला देंगे और केसवी को खिला देते हैं और ये हमारे केशव बाबू को। तो अब हमने दूध का भोग इनको इनके पास रख देंगे पंद्रह बीस मिनट के लिए और फिर इनकी करेंगे हम मालिश। तो इतने हम इनकी मालिश की तैयारी कर लेते हैं, मालिश करेंगे, फिर उसके बाद पंद्रह बीस मिनट के बाद इनका स्नान होगा मालिश के बाद। तो अभी लड्डू गोपाल जी को पीने देते हैं दूध, इनको नाश्ता करने देते हैं। अब लड्डू गोपाल जी की हम कर देंगे मालिश। और मालिश आप सर्दियों में देसी घी से कर सकते हो या फिर सरसों के तेल से। और ये मैंने अजवाइन डाल के पकाया हुआ है, पहले मैंने वीडियो डाली भी थी, अजवाइन डाल के ये तेल पका सकते हो। तो मैं इस वाले तेल से करूँगी, सरसों का तेल है, इसमें मैंने अजवाइन डाल के पका लिया है और हल्का सा गुनगुना कर लिया। अब लड्डू बाबू की और राधा रानी की हम करेंगे मालिश। तो मैं राधा रानी की तो दिखाती नहीं हूँ स्नान और मालिश, तो अभी लड्डू गोपाल जी की मालिश कर लेते हैं। लड्डू गोपाल जी को मैं लिटा लूँगी, ये पिलो ले लिया है मैंने और एक ये गरम जो है बेडशीट बिछा लिया है। तो अब लड्डू गोपाल जी के कपड़े उतार लेते हैं और लिटा लेते हैं। तो अब मैंने लड्डू गोपाल जी को लिटा लिया है, तो अब कर दूंगी मैं इनकी मालिश। और इसी तरीके से सभी की मालिश करूंगी। तो सभी की तो मैं वीडियो में दिखाऊंगी, वीडियो है तो इसमें अगर मैं थोड़ा थोड़ा भी बनाऊंगी तो बहुत लंबी हो जाती है, इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा ही दिखाऊंगी।
full day की
और अब लड्डू गोपाल जी की कर देंगे पैरों की। तो मैंने इनकी जो पजामी है ऊपर कर दी है, गर्म पजामी पूरी उतारी नहीं है। अगर आ, अगर भक्तों अगर आपके रूम में ठंड है जहाँ लड्डू गोपाल जी की मालिश कर रहे हैं तो या तो वहाँ पे हीटर चलाइए, नहीं तो आप लड्डू गोपाल जी की सर्दियों में धूप में भी मालिश कर सकते हैं। मैंने वीडियो इसलिए ही पहले अपलोड कर दी थी, अगर ज़्यादा ठंड हो तो लड्डू गोपाल जी की धूप में मालिश करें। और मेरे पास तो हीटर भी है तो मैं रूम में हीटर चला लेती हूँ अगर लड्डू गोपाल जी की मैं मालिश करती हूँ। तो अभी लड्डू गोपाल जी को मैं बिठा लूँगी इस तरीके से और इसी तरीके से सर की और कमर की भी कर दूंगी मालिश और उसके बाद मैं करूंगी फेस की। तो आप इसी तरीके से लड्डू गोपाल जी की मालिश कर सकते हैं और लड्डू गोपाल जी को मालिश करवाने में काफ़ी अच्छा लगता है। और सर्दियों में तो हमें मालिश ज़रूर से करनी चाहिए, चाहे तो आप ऑयल से कर सकते हैं, जो मैंने आपको ऑयल भी दिखा दिया, घी भी दिखा दिया, या फिर आप इत्र लेके आ सकते हो, केसर का इत्र गर्म होता है उससे भी मालिश कर सकते हो। और भी इत्र आते हैं सर्दियों के, या फिर वो वाले इत्र लेके आ सकते हो, उससे मालिश ज़रूर करें। नहीं तो आप रात को मालिश कर सकते हैं, अगर दिन में टाइम नहीं है ना तो आप रात में भी मालिश लड्डू गोपाल जी की कर सकते हैं। अब मैं कर दूंगी छोटे लड्डू गोपाल जी की, उसके बाद करूंगी राधा रानी की। तो इनको मैं कपड़े बना दूंगी, ऐसे नहीं बिठाऊंगी क्योंकि ठंड है, लड्डू बाबू को लग जाएगी ठंड, क्योंकि मालिश के बाद पंद्रह बीस मिनट बाद इनका स्नान होगा।
तो अभी लड्डू गोपाल जी की और राधा रानी की मालिश हो चुकी है, इनको 15-20 मिनट के लिए छोड़ देंगे, उसके बाद इनको कराएंगे स्नान। तो 15-20 मिनट हो गए हैं। अब मैं लड्डू गोपाल जी के लिए ले आई हूँ, इनके स्नान के बर्तन में गर्म पानी ले आई हूँ। इसमें लड्डू गोपाल जी को बिठाऊंगी और राधा रानी को। तो जैसे कि मैंने बताया राधा रानी का स्नान मैं नहीं दिखाती हूँ वीडियो में। तो अभी लड्डू गोपाल जी को बिठा देंगे गर्म पानी में, ताकि हमारे लड्डू गोपाल जी को ठंड ना लगे। चाहे तो आप धूप में भी लड्डू गोपाल जी का स्नान करा सकते हो। तो अभी मैं लड्डू बाबू को बिठा देती हूँ दोनों को इसमें, और उसके बाद इनके मतलब गर्म पानी ले आई हूँ मैं स्नान के लिए। तो अभी दोनों लड्डू गोपाल जी को बिठा देते हैं और इनको करा देते हैं स्नान। तो ये मैंने बिठा दिया है और राधा रानी को भी इसी तरीके से कराऊंगी, क्योंकि हमने गर्म पानी इसलिए लिया है ताकि हमारे लड्डू गोपाल जी को ठंड ना लगे, सिकाई होती रहे इस तरीके से लड्डू गोपाल जी की। और अब करा देंगे हम गुनगुने पानी से स्नान। तो इनका स्नान का पानी मैं लेके आ चुकी हूँ और ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करते रहेंगे और लड्डू गोपाल जी को हम स्नान कराते रहेंगे इस तरीके से। तो हमारे लड्डू बाबू का स्नान हो चुका है, इनको पोंछ लूंगी और पोंछ के एक बार इनकी बॉडी पे लगाऊंगी इत्र, उसके बाद पहनाऊंगी वस्त्र। इसी तरीके से राधा रानी को भी कराऊंगी। तो अभी लड्डू गोपाल जी का स्नान और श्रृंगार हो चुका है। तो सबसे पहले हम इनको दिखा देंगे मिरर, क्योंकि मिरर भी जरूर से दिखाना चाहिए लड्डू गोपाल जी और राधा रानी को, क्योंकि इनको भी देखना होता है हम कैसे लग रहे हैं। तो चारों को मैंने दिखा दिया है शीशा और उसके बाद मैं कर लूँगी आरती। तो भक्तों, चंदन का अगर आपको तिलक लगाना है लड्डू गोपाल जी को तो उसमें थोड़ा सा केसर केसर मिला लें, क्योंकि चंदन होता है ठंडा, नहीं तो आप रोली का भी लगा सकते हैं। तो मैं तो रोली का तिलक लगा देती हूँ लड्डू गोपाल जी और राधा रानी को। तो अभी मैंने आरती की थाली तैयार कर ली है। अब लड्डू गोपाल जी की और राधा रानी की कर लेंगे हम आरती। आरती कुंज बिहारी की, श्रीधर कृष्ण मुरारी की, आरती कुंज बिहारी की। श्री राधा रानी की और लड्डू गोपाल जी की आरती मैंने कर ली है। अब आरती ठंडी कर लेंगे, थोड़ा सा हाथ में जल ले लेंगे, चारों तरफ इस तरीके से घुमा के जल को साइड में छोड़ देंगे। सभी को मैं आरती दे दूंगी इस तरीके से और खुद भी आरती ले लेंगे। तो आरती हमारी हो चुकी है। अब लड्डू गोपाल जी को लगा देंगे भोग। तो सुबह तो हमने इनको स्नान से पहले ही दूध वगैरह का भोग लगाया था, अब इनको नाश्ता करा देंगे। तो नाश्ते में मैं लगाऊंगी इनको ड्राई फ्रूट के लड्डू का भोग और ये पेड़े हैं और ये है मक्खन। मक्खन मैंने सुबह ही निकाला था और फ्रिज में नहीं रखा, थोड़ा नॉर्मली लड्डू गोपाल जी को मक्खन का भोग लगाएं, ज़्यादा ठंडा मक्खन का भोग ना लगाएं। और तुलसी मैं इनके पास रख दूंगी, क्योंकि हमारी राधा रानी भी लगाएंगी, लड्डू गोपाल जी भी एक साथ ही लगा रहे हैं। तो मैंने तुलसी अलग कटोरी में रख दी है। और अब हम घंटी बजा देंगे और लड्डू गोपाल जी को लगा देंगे भोग। तो पंद्रह बीस मिनट के लिए ये भोग इनके पास रख देंगे, उसके बाद ये बन जाएगा प्रसाद, इसको फिर हम खुद ही खा लेते हैं। तो लड्डू गोपाल जी को ले आए हम धूप में, क्योंकि ठंड है तो सर्दियों में थोड़ा सा लड्डू गोपाल जी को धूप ज़रूर से दिखानी चाहिए। और यहीं पे इनको भोग लगाएंगे खाने का, दिन का। तो अब इनके लिए खाना बना के ले आती हूँ मैं। तो अभी आ गया लड्डू गोपाल जी का भोग दिन का, तो लड्डू गोपाल जी लगा लेंगे और राधा रानी भोग लगा लेंगे धूप में। उसके बाद ये थोड़ी देर धूप में बैठ के जाएंगे दिन में सोने। तो अभी लड्डू गोपाल जी को लगा देते हैं भोग। तो लड्डू गोपाल जी धूप में से अंदर आ चुके हैं। अब लड्डू गोपाल जी का हो गया सोने का टाइम। तो लड्डू गोपाल जी को अभी सुला देती हूँ। सारी ज्वेलरी नहीं उतारूंगी, सिर्फ बाल वगैरह उतारूंगी और लड्डू गोपाल जी को सुला देते हैं। शाम को जगाएंगे पाँच बजे। तो अभी मैंने चारों बच्चों को लिटा दिया है। अब इनको ब्लैंकेट उड़ा देते हैं और कर देते हैं रूम की लाइट बंद। तो अब बच्चे सो चुके हैं, आराम करेंगे दिन में। अब इनको जगाएंगे पाँच बजे। तो अभी बज चुके हैं पाँच और लड्डू गोपाल जी सो रहे हैं। अब इनको मैं जगा दूंगी, लड्डू गोपाल जी को, राधा रानी को, सभी को जगा देंगे और इनको लगाएंगे दूध का भोग। तो चलो पहले उठा देते हैं, पहले पानी पिलाएंगे फिर दूध पिलाएंगे। तो सभी उठ के बैठ गए हैं। तो आचमन करा दूंगी सभी को, जैसे मैंने सुबह आचमन कराया था ना, इसी तरीके से सबको आचमन करा दूंगी और पानी पिला दूंगी सभी को। तो आचमन करा दिया है। अब ये पानी हम पी लेंगे या फिर पौधे में डाल देते हैं। तो मैं तो पी लेती हूँ, मैं पौधे में नहीं डालती। अब लड्डू गोपाल जी और राधा रानी को लगा देंगे भोग दूध का। दूध के साथ हम ड्राई फ्रूट वगैरह कुछ भी दे सकते हैं। तो मैं दे दूंगी इनको ड्राई फ्रूट, और तुलसी भी है साथ में रख देंगे तुलसी भी। लड्डू गोपाल जी के दूध में तुलसी डाल देंगे, नहीं तो अलग से भी रख सकते हैं कटोरी में, जैसे कि मैंने आपको सुबह बताया था। चाहे अलग से कटोरी में रख सकते हो या फिर दूध में या भोग में डाल भी सकते हैं। तो ये तुलसी तो हमेशा साथ में ही रहती है लड्डू गोपाल जी के, और एक कटोरी में अलग से भी रखती हूँ मैं। तो मैं रख दूँ, ये मैं रख दूँगी लड्डू गोपाल जी के पास, और सभी लगा लेंगे अब दूध का भोग। तो आप घंटी बजा दें या फिर ताली बजा के भी भोग लगा सकते हो। तो अभी मैं पंद्रह बीस मिनट के लिए इनके पास ये भोग रख दूंगी और मंदिर वाले रूम का डाल दूंगी पर्दा। तो अब हो गया आरती का टाइम हो गया, क्योंकि दिन जल्दी छिप जाता है तो जल्दी ही आरती कर लेती हूँ मैं। तो अभी मैंने आरती की थाली तैयार कर ली है, धूप जला ली है, तो इसमें मैंने धूप जला दी है। अब कर लेंगे आरती। आरती कुंज बिहारी की, श्री गिरधर कृष्ण मुरारी की। आरती कुंज की गिरधर। तो भक्तों लड्डू गोपाल जी की अभी आरती कर ली है थोड़ी देर। अब मैं इनको यहाँ पे हाथ सेकने के लिए बिठा दिया क्योंकि ठंड है। वैसे मेरे पास हीटर भी है, दोनों में से कुछ भी जला देती हूँ, इनको थोड़ा सा गर्माहट मिल जाए जिससे। और साथ में देख रहे हैं अपनी लीला, तो मैंने ये लैपटॉप रख दिया है साथ में और ये लीला चला दिया है। तो चारों बच्चों को काफ़ी अच्छा लगता है, थोड़ा सा इनको एंजॉय भी हो जाता है और अच्छा भी लगता है। और चारों देखो कैसे ध्यान से देख रहे हैं अपनी लीला। अभी आपको मैं सामने से भी दिखाती हूँ, इनके चेहरे की स्माइल दिखाती हूँ। तो ये चेहरे की इनकी स्माइल देखो सभी की, चारों की, और कितने प्यारे लग रहे हैं, अद्भुत लग रहे हैं, बहुत ही ज्यादा सुंदर लग रहे हैं मेरे को। तो आप भी सर्दी में लड्डू गोपाल जी के पास ऐसे आग जला के रख सकते हैं थोड़ी देर, वो भी ध्यान से। तो जब ठंड होती है तो शाम के टाइम थोड़ी देर के लिए लड्डू गोपाल जी के पास ऐसे आग जला के भी रख सकते हैं या फिर हीटर भी जला सकते हैं। और साथ ही देखो क्या एंजॉय कर रहे हैं, कितना आनंद आ रहा है इनको। तो आप देख ही सकते हो, मेरे को बताने की जरूरत ही नहीं है। और चारों के चारों बड़े ही सुंदर लग रहे हैं मेरे को तो। और आप बताओगे आपको कैसे लग रहे हैं। तो अभी थोड़ी देर बिठाऊंगी, उसके बाद लड्डू गोपाल जी को लगाऊंगी खाने का भोग। तो चलो अब इनके लिए कर लेते हैं खाने की तैयारी और लड्डू गोपाल जी सेकेंगे हाथ और साथ में कर रहे हैं एंजॉय अपनी लीला का। तो अब लड्डू गोपाल जी को लगा देंगे भोग। ये रात का डिनर है हमारे लड्डू गोपाल जी का। मैंने बनाया आलू के पराठे और ये खट्टी मीठी चटनी बनाई है घर में। सॉस नहीं है, कभी बहुत से सोचते हैं कि सॉस है, सॉस का भोग लगाना भी नहीं चाहिए लड्डू गोपाल जी को। कभी भी मैंने सॉस का भोग नहीं लगाया। एक बार मतलब घर में सॉस बनाई थी मैंने टमाटर से, उसका भोग लगाया था। तो उसमें मतलब कि सोचा था सभी ने कि मैम ने सॉस का भोग लगाया, तो मैं सॉस का भोग कभी भी नहीं लगाती हूँ लड्डू गोपाल जी को, राधा रानी को। अगर मेरे को बनानी होती है तो थोड़ी सी मैं घर में लड्डू गोपाल जी के लिए बना लेती हूँ। ये मैंने खट्टी मीठी चटनी बनाई है गुड़ डाल के, आलू के पराठे हैं और ये है सूजी का हलवा। तो अभी लड्डू गोपाल जी और राधा रानी को हम लगा देंगे भोग। आओ भोग लगाओ मेरे मोहन, रुच रुच भोग लगाओ मेरे मोहन, सब अमृत हो जाए मेरे मोहन। इसी तरीके से सबको भोग लगा दूंगी। तो अभी लड्डू गोपाल जी लगा लेंगे भोग। तो अभी लड्डू गोपाल जी के कर दिए हमने कपड़े चेंज, क्योंकि वो वूलन की ड्रेस थी और ये है सॉफ्ट वाले, क्योंकि रात में इन इनमें बहुत आराम मिलेगा कपड़ों में लड्डू गोपाल जी को, तो इसलिए मैंने ये वाली ड्रेस पहना दी है इनको। रात के लिए ज़्यादातर मैंने इसी कपड़े की ड्रेस बनवाई है और काफ़ी ना मोटी भी है और गर्म भी बहुत ज़्यादा है ये। तो अभी लड्डू गोपाल जी के सभी के कपड़े चेंज हो चुके हैं चारों के। तो ये ले आई हूँ मैं थोड़ा सा देसी घी गरम करके। तो अभी लड्डू गोपाल जी को लिटा दिया है और इनके पैरों की मालिश कर दूंगी।
तो हल्का हल्का सा घी ले लिया हाथ में और लड्डू गोपाल जी के चरणों की हम इस तरीके से मसाज कर देंगे चारों की, राधा रानी के और लड्डू गोपाल जी के। इसी तरीके से मैं पैरों की मालिश कर दूंगी, खाली पैरों की करूंगी रात में, क्योंकि दिन में मैंने इनकी कर दी थी। तो अच्छे से इस तरीके से सभी की कर देंगे, केशव की भी कर देंगे। तो ये लेट गए हमारे केशव बाबू, चरणों की मालिश कर देंगे। रात को हल्के हल्के चरणों की भी लड्डू गोपाल जी की मालिश करनी चाहिए हमें सोने से पहले। तो इसी तरीके से अपनी राधिका की और केशवी की भी कर देंगे, है ना। तो सभी की हो गई है मालिश पैरों की, हल्की हल्की फेस पे भी कर देंगे, गालों पे लड्डू गोपाल जी और राधा रानी के। तो रात को मैं घी से कर देती हूँ और दिन में तेल से। तो डेली तो नहीं हो पाती है, तीसरे चौथे दिन कर देती हूँ। रात को तो खैर कर देती हूँ हल्की हल्की चरणों की मालिश, और कई बार सुबह इतना टाइम नहीं होता तो मैं ऐसे भी स्नान करा देती हूँ बिना मालिश के, क्योंकि रात को तो हो ही जाती है लड्डू गोपाल जी के चरणों की मालिश और फेस की। तो लड्डू गोपाल जी का आ गया गरम गरम दूध और राधा रानी का तुलसी मैंने इनके पास ही रख दी, एक ही गिलास में लेके आई हूँ, सबको पिला दूंगी दूध। और उसके बाद इनका कर देंगे फेस साफ। तो अभी लड्डू बाबू पी रहे हैं सोने से पहले दूध, और ये देखो मुंह पे भी लगा लिया सबने। पी जाओ गुट गुट करके सारे पी जाओ, सारा फिनिश कर लो। तो अभी सभी ने पी लिया है दूध, और अब लड्डू गोपाल जी का हम फेस साफ कर देंगे एक इनके टॉवल से, और फिर इनको लिटाएंगे। तो अभी लड्डू गोपाल जी को, राधा रानी को हमने सुला दिया है, और केशवी तो सोल वोल ओढ़ के लेटी है अपना, क्योंकि हमारी केशवी को ज़्यादा ठंड लगती है। ये लो लड्डू को अभी हमने सोल से सर ढक दिया है, राधिका का, सभी का। ये सो चुके हैं चारों बच्चे। अगर आपको लोरी आती है तो लोरी सुना सकते हो, भजन आता है तो भजन भी सुना सकते हो। और रात को लड्डू गोपाल जी के पास इसमें हम खाने के लिए रख देते हैं सूखा भोग, ताकि हमारे लड्डू गोपाल जी को भूख लगे तो खा सकें। और एक गिलास में रख दिया है पानी, और एक गर्म बॉटल भी है तो साथ में वो भी रखी रहती है। तो अभी मैंने गिलास में थोड़ा पानी निकाल के रख दिया है। तो अभी इस वीडियो का हम यहीं पे एंड करते हैं। तो यही था लड्डू गोपाल जी का full day routine, full day routine सर्दियों का। तो अभी कर देते हैं लाइट बंद। अगर आज की वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर देना। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।